लास्ट लेक्च्टर में हमने देखा Services in Android क्या होती है जिसमें हमने Bound and Unbound Services का concept भी देखा अब हम देखेंगे Service से related एक और important concept हम सीखेंगे AIDL Android Interface Definition Language ये concept क्या होता है देखेंगे Android का कोई भी टास्क है कोई भी application है By default हर एक टास्क अपनी खुद की application में run होता है यन्य हर एक के पास अपनी खुद की memory होती है अब अगर एक application को जो अपने process में run हो रही है तो इसको एक process से दूसरे process के बीच में communicate करना है तो directly ये चीज पॉसिबल नहीं होती है तो ये fund achieve करने के लिए यहाँ पे एक concept होता है Inter process communication जिसके तुरू एक process दूसरी process का memory शेयर कर सकती है अब ये चीज Android के अंदर perform करने के लिए जो concept है वो है AIDL Android Interface Definition Language यन्य दो अलग-अलग process के बीच में जो communication का requirement होता है अलग-अलग applications को यन्य दो application है तो दोनों अलग-अलग process में run हो रही है और दो को एक दूसरी से communicate अगर करना है तो वहाँ पे AIDL का concept का use करना पड़ेंगा यहाँ पे AIDL जो होता है वो एक client server architecture के तरह काम करेंगा जिसके तरह हम दो अलग-अलग process की जो अलग-अलग application है उनके बीच में communication कर सकते है अब हमें देखना है कि यह जो AIDL का concept है वो actually कैसे काम करता है तो हम एक simple example लेते है यहाँ पर हम हमारे device में अलग-अलग application का use करते है तो अगर कोई हम application use कर रहे है और उस application को suppose camera application का requirement है जो हमारे device में inbuilt होती है तो camera application का use करने के लिए यहने suppose मुझे एक picture click करना है मेरी application के थूँ तो मेरी application के button click पेने take picture ऐसा कोई button होगा जिसके click पर inbuilt camera application open हो जाएगा अब camera के थूँ जो picture capture करना है उसके साथ साथ यहाँ पर ऐसा requirement हो सकता है कि मुझे location जो है वो location भी उस photo में display होना चाहिए वहाँ पर तो अगर location display करना है तो वहाँ पर हमे location service का use करना होगा हमारे जो system में होती है तो यहाँ पर हम हमारी application के साथ साथ camera application का भी use कर रहा है location based application जो services होती है उसका भी use कर रहा है तो यहाँ पर एक से ज़ादा application का use हमें करना है तो यहाँ पर AIDL का use करके हम इस तरह का जो concept है उसे achieve कर सकते है अब यह जो AIDL है उसे हम कैसे use कर सकते है यह हमें देखना है तो AIDL को use करने के लिए हमें सबसे पहले तो कुछ steps को follow करना होता है और उन steps को follow करके हम हमारे application के अंदर AIDL का use करके interfaces communication का जो concept है उसे apply कर सकते है अब वो steps क्या है जो हम practically हमारे project में देखने ही वाले है पहला step जो होता है वो होता है dot AIDL file create करना यहने हम हमारे जो project है उसे right click करके यह particular जो step है उसे follow कर सकते है जो हम इसके project के अंदर देखने वाले है दूसरा जो step होता है वो होता है interface जो होता है उसे implement करना simple words में कहूँ तो हम यह task एक service के तुरू achieve करेंगे तो हम क्या करेंगे एक class create करेंगे जिसे extend service करवा देंगे तो यह काम हम यह step में करते है implementing the interface जहाँ पर हम binder का use यहाँ पर करने वाले है और तीसरा जो steps है यहाँ पर तीसरा step होता है कि हमारा जो actual project creation यहाँ पर हमारा layout designing होंगा हमारा जो main activity creation होंगा वो भी यहाँ पर होंगा और इस main activity के साथ जो हमने already service create किया है second step में और first step में जो .aidl file है उन दोनों का combination हम यहाँ पर third step में use करेंगे इस chapter के अंदर हमने देखा AIDL क्या होता है next session में हम देखेंगे Android service example